दूध अगर फट गया है ना तो उसका मैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी मिठाई बताऊँगी, सिर्फ पाँच से सात मिनट में ये रेडी हो जाएगी। तो उसके लिए ना आपको करना क्या है, इधर दूध ले लेना है थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, करीबन हाफ कप छोटे वाले बड़े वाले कप में। उसके बाद इलायची पाउडर डाल देंगे और इसमें हम डाल देते हैं कोकोनट पाउडर एक कप, सॉरी एक स्पून, नॉर्मल जो स्पून होती है ना बस उसमें एक स्पून डाल देंगे। उसके बाद इधर डाल देंगे शक्कर, तो शक्कर हम डाल देंगे इधर चार स्पून, बड़े स्पून जो होते हैं वो नॉर्मल स्पून जो होती है उसमें चार स्पून डाल देंगे और इनको हम मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स कर लेंगे हम। जब इसमें उबाल आने लगेगा ना तो इसमें हम डाल देंगे पनीर जो फट गया था, मतलब दूध, तो उसका जो पनीर हम छेना निकाले हैं ना तो वो डाल देंगे। तो ये देखिए उबाल आने लगा है दूध में, अब डाल देते हैं। तो मैं उसका ना एक्स्ट्रा जो पानी रहता है ना वो निकाल दी हूँ जो, और ये छेना पूरा अलग कर ली थी। तो ये देखिए ये सारा डाल देंगे इसमें और अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। तो इसको ना हमें गाढ़ा करना है अच्छे से, दूध पूरा सूख जाए इसका। तो आप देखेंगे ना बहुत ही जल्दी से ये मिठाई बन जाती है और ये बिल्कुल इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है ना, एकदम दानेदार खाने में, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट रहती है, मुंह में जाते ही घुल जाती है। आप देखना लास्ट में जब मैं कट करूँगी ना तो टूटने लगेगी, मतलब इतनी ज़्यादा सॉफ्ट रहती है मिठाई। तो या तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हो या आप इसको जमा भी सकते हो मिठाई जैसे पीस कट करके। तो ये देखिए इसका दूध सूख गया है। अब इसको ना थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे छोटे वाले हाफ स्पून घी के, और ये हम डाल देते हैं काजू और पिस्ता, थोड़ा सा थोड़ा सा रोज़ की पत्तियां डाल देते हैं और इनको मिक्स कर लेंगे। तो बस ये हम अब पलट लेते हैं। तो इधर ना मैं जमाऊंगी इसको मिठाई के पीसेस जैसा। तो क्या करेंगे, हम एक ऐसा टिफ़िन बॉक्स ले लिए हैं, उसमें मैं ऐसे पॉलीथीन और घी से ग्रीस कर ली थी। तो ये सारा हम डाल देंगे। और ये देखिए अब इस फ्रिज में रख देते हैं इसको हम करीब एक घंटे के लिए, जिससे अच्छे से ये सेट हो जाएगा। तो ये देखिए आप, तो बहुत ही अच्छे सेट हो गई है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, एकदम इतनी ज़्यादा सॉफ्ट है ना कि मतलब कट करने में ही ये टूटने लगती है। तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हो, बट मैं थोड़ा सा जमा रही थी, मैं सोची चलो पीसेस जैसे कट कर लेते हैं मिठाई जैसे। तो ये देखिए बहुत ही सॉफ्ट है, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी थी। एक बार आप ये मिठाई ज़रूर बना के देखना, आपको पसंद आ जाएगी। तो I hope video अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। बाय।